हेलो दोस्तों, tayarikarlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य का practice set 38। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने 1 से 37 तक के practice set देख लिए थे। दोस्तों, अगर आपने उन सेटों को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। यह सभी वीडियो UGC NET, CTET, ACT, TGT, PGT grade 1, 2, 3 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशंस आपके पास जल्द से जल्द आती रहे। तो दोस्तों, आप अगर हिंदी साहित्य से संबंधित अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन्हें देख सकते हैं। पहला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। नीचे कुछ ऑप्शंस हैं, उन्हें सुमेलित करके जवाब देना है। ए विरेचन देरिदा, बी निर्वैतिकता का सिद्धांत मिलान है कॉलरिज, सी रूपवाद मिलान है अरस्तु और डी विखंडनवाद जिसका मिलान है रूसो और इलियट। तो नीचे कूट दिया गया है, इसमें से सही कूट का चुनाव करना है। ऑप्शन है ए 5 4 2 और 3, बी 3 5 2 1, सी 2 3 4 5 या फिर डी 1 5 4 5 2। तो इसमें का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी विरेचन का अरस्तु, निर्वैतिकता का सिद्धांत इलियट, रूपवाद रूसो, विखंडनवाद देरिदा। तो ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। इसमें भी सुमेलित करना है। ए शब्दार्थौ सहितौ काव्यम मिलान है मम्मट, बी तददौसौ शब्दार्थौ सगुणाओ नलंकृति पुनः क्वापि विश्वनाथ, सी रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्द काव्यम मिलान है भामह, या फिर डी वाक्यम रसात्मक काव्यम मिलान है आनंदवर्धन और पंडित राज जगन्नाथ। तो नीचे कूट में सही उत्तर सही कूट का मिलान करना है। ए 5 4 2 3, बी 3 1 5 2, सी 2 3 4 5 या फिर ऑप्शन डी 1 4 5 2। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए शब्दार्थौ सहितौ काव्यम का भामह तद्दौसौ शब्दार्थौ सगुणावलंकृति पुनः क्वापि मम्मट रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्द काव्यम पंडितराज जगन्नाथ वाक्यम रसात्मकम काव्यम विश्वनाथ जी का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। काव्य पंक्तियां हैं और रचनाकार के साथ मिलान करना है। ऑप्शन ए दोनों ओर प्रेम पलता है प्रसाद जी की। बी धिक जीवन जो पाती ही आया विरोध तुलसीदास। परहित सरिस धर्म नहीं भाई निराला। या फिर ऑप्शन डी बीन भी हूं मैं तुम्हारी रागिनी भी हूं, मिलान है मैथिली शरण गुप्त या फिर महादेवी वर्मा। नीचे कूट दिया गया है, उसमें से मिलान करना है। तो ऑप्शन है ए दो एक पाँच चार, ऑप्शन बी पाँच दो एक चार, ऑप्शन सी पाँच तीन दो चार तीन दो पाँच, या फिर ऑप्शन डी दो तीन पाँच एक। सही उत्तर है ऑप्शन सी दोनों ओर प्रेम पलता है, मैथिली शरण गुप्त की है। धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध निराला जी का। परहित सरिस धर्म नहीं भाई तुलसीदास जी का। बीन भी हूँ मैं तुम्हारी रागनी भी हूँ महादेवी वर्मा। ऑप्शन सी सही है। अगला प्रश्न है, इन रचनाओं को उनकी लेखिकाओं के साथ सुमेलित कीजिए। रचना और लेखिका हैं, उनका मिलान करना है। ऑप्शन है ए आपका बंटी उषा प्रिवंदना उषा प्रियंवदा, बी पटपन खंबे लाल दीवारें मन्नू भंडारी, सी आवा ममता कालिया, या फिर ऑप्शन डी बेघर चित्रा मुगदल, या फिर कृष्णा सोबती। तो इसमें कूट हैं, उन कूटों का मिलान करके सही जवाब देना है। ऑप्शन है ए एक चार पाँच तीन, ऑप्शन बी दो एक चार तीन, ऑप्शन सी तीन पाँच दो एक या फिर ऑप्शन डी चार तीन एक पाँच। सही उत्तर है ऑप्शन बी आपका बंटी मन्नू भंडारी जी का है, बचपन खंभे लाल दीवारें उषा प्रियंवदा का है, आवा चित्रा मुग्दल का है और बेघर ममता कालिया का है। अगला प्रश्न है, इन बोलियों के उनके बोली क्षेत्र से सुमेलित कीजिए। बोलियां हैं और बोलियों का क्षेत्र है, उन्हें सुमेलित करना है। ऑप्शन है A Bangru Aligarh, B Bhojpuri Meerut, C Kumaoni Almora या और फिर डी है खड़ी बोली छपरा और रोहतक। तो अब इसमें नीचे कूट दिया है, उस कूट का मिलान करके जवाब देना है। ऑप्शन है ए पाँच चार तीन दो, ऑप्शन बी चार तीन दो पाँच, ऑप्शन सी एक चार तीन दो या फिर ऑप्शन डी तीन दो चार एक। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए बांगरू रोहतक में बोली जाती है, भोजपुरी छपरा में, कुमायूनी अल्मोड़ा में और खड़ी बोली मेरठ में बोली जाती है। अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है। सुमेलित करना है किसे? नीचे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, मृगावती शेख नबी, मधुमालती जायसी, आखिरी कलाम मंझन, अनुराग बांसुरी कुतुबन और नूर मोहम्मद। नीचे कूट है, इन कूटों का मिलान करना है। ऑप्शन है ए एक पाँच तीन दो, ऑप्शन बी दो पाँच चार एक, ऑप्शन सी तीन एक पाँच चार या फिर ऑप्शन डी चार तीन दो पाँच। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी मृगावती कुतुबन की, मधुमालती मंझन की, आखिरी कलाम जायसी की, अनुराग बांसुरी नूर मोहम्मद की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पत्रिकाओं को निम्नलिखित पत्रिकाओं को उनके संपादकों के साथ सुमेलित करना है। पत्रिका है और एक तरफ संपादक हैं, उन्हें सुमेलित करना है। ऑप्शन ए बालबोधनी प्रेमचंद, हंस हरिशंकर परसाई, प्रतीक, भारतेंदु हरिश्चंद्र, डी कल्पना। मिलान है अज्ञेय और बद्री विशाल पित्ती। तो नीचे कूट दिया गया है, उस कूट का सही मिलान क्या है जवाब देना है। ऑप्शन है ए दो तीन पाँच एक, बी एक पाँच चार दो, सी तीन एक चार पाँच या फिर ऑप्शन डी चार तीन पाँच एक। सही उत्तर है ऑप्शन सी बालबोधिनी भारतेंदु हरिश्चंद्र, हंस प्रेमचंद, प्रतीक अज्ञेय और कल्पना बद्री विशाल पित्ती। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। काव्य पंक्तियां हैं और उनके रचनाकार हैं, मिलान करना है कौन सा कूट सही है। धूप का तन दीप सी मैं निराला, मधूप गुनगुना कर कह जाता पंत, स्नेह निर्झर बह गया है नरेंद्र शर्मा, और डी है हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन। मिलान है महादेवी वर्मा और प्रसाद। नीचे नीचे कूट दिया गया है, कूट में कौन सा ऑप्शन सही है बताना है। ऑप्शन है ए दो एक तीन चार, ऑप्शन बी चार पाँच एक दो, ऑप्शन सी पाँच तीन चार दो या फिर ऑप्शन डी पाँच तीन एक पाँच दो एक तीन। तो दोस्तों जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी धूप का तन दीप सी मैं महादेवी वर्मा जी की, मधूप गुनगुना कर कह जाता प्रसाद जी का, स्नेह निर्झर बह गया है निराला जी का, हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन सुमित्रा नंदन पंत जी का। तो ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, इन उपन्यासों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। एक तरफ उपन्यास हैं और दूसरी तरफ उस उपन्यास के उपन्यासकार हैं। पहला है दिल्ली का दलाल मोहन राकेश, गुनाहों का देवता भगवती प्रसाद वाजपेयी, अंतराल भगवती चरण वर्मा, भूले बिसरे चित्र पांडे बेचन शर्मा उग्र और धर्मवीर भारती। तो नीचे कूट है, मिलान करना है कौन सा कूट सही है और कौन सा नहीं। तो सही का जवाब देना है। ऑप्शन है ए पाँच चार पाँच एक तीन, चार पाँच एक दो, सी दो तीन चार एक या फिर ऑप्शन डी पाँच तीन एक दो। कौन सा सही है? तो सही उत्तर है ऑप्शन ए दिल्ली का दलाल पांडे बेचन शर्मा उग्र जी का है, गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती जी का है, अंतराल मोहन राकेश का है, भूले बिसरे चित्र भगवती चरण वर्मा जी का है। तो ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित काव्य कृतियों का निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? ऑप्शन है ए अनामिका, पल्लव, भारत भारती, दीपशिखा, बी दीपशिखा, अनामिका, पल्लव, भारत भारती, सी पल्लव, अनामिका, भारत भारती, दीपशिखा या फिर ऑप्शन डी भारत भारती, पल्लव, अनामिका, दीपशिखा। सही उत्तर है ऑप्शन डी भारत भारती, पल्लव, अनामिका, दीपशिखा। अगला प्रश्न है कौन सा युग्म संगत है? कौन सा युग्म संगत है? ऑप्शन ए दुखुआ में कासे कहूँ मोरी सजनी उग्र जी का, बी ताई सुदर्शन जी का, सी ग्यारह वर्ष का समय जयशंकर प्रसाद जी का या फिर ऑप्शन डी रानी केतकी की कहानी इंशा अल्लाह खां। तो कौन सा युग्म संगत है? उत्तर है डी रानी केतकी की कहानी इंशा अल्लाह खां। अगला प्रश्न है निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? ग्रंथ हैं उनका सही अनुक्रम बताना है। ए नई कविता के प्रतिमान कामायनी एक पुनर्विचार, कविता के नए प्रतिमान छायावाद का पतन, बी कविता के नए प्रतिमान नई कविता के प्रतिमान छायावाद का पतन कामायनी एक पुनर्विचार।
सी छायावाद का पतन, कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता के प्रतिमान, कविता के नए प्रतिमान। या फिर ऑप्शन डी कामायनी एक पुनर्विचार, छायावाद का पतन, कविता के नए प्रतिमान, नई कविता के प्रतिमान। कौन सा सही है? तो सही उत्तर है ऑप्शन डी कामायनी एक पुनर्विचार, छायावाद का पतन, कविता के नए प्रतिमान और नई कविता के प्रतिमान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? नीचे कुछ ग्रंथ हैं, उसका सही अनुक्रम बताना है। ऑप्शन है ए हिंदी नवरत्न, देव और बिहारी, बिहारी और देव, बिहारी का नया मूल्यांकन। ऑप्शन बी देव और बिहारी, हिंदी नवरत्न, बिहारी का नया मूल्यांकन, बिहारी और देव। ऑप्शन सी बिहारी और देव, देव और बिहारी, बिहारी का नया मूल्यांकन, हिंदी नवरत्न। ऑप्शन डी बिहारी का नया मूल्यांकन, बिहारी और देव, हिंदी नवरत्न, देव और बिहारी। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए हिंदी नवरत्न, देव और बिहारी, बिहारी और देव, बिहारी का नया मूल्यांकन, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्यशास्त्रीय ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? काव्यशास्त्रीय ग्रंथ दिए गए हैं, उनका सही अनुक्रम बताना है। ऑप्शन है ए रस गंगाधर, काव्यालंकार सूत्र, ध्वन्यालोक, काव्यालंकार। ऑप्शन बी काव्यालंकार, काव्यालंकार सूत्र, ध्वन्यालोक, रस गंगाधर। ऑप्शन सी काव्यालंकार सूत्र, रस गंगाधर, काव्यालंकार, ध्वन्यालोक। या फिर ऑप्शन डी ध्वन्यालोक, काव्यालंकार सूत्र, रस गंगाधर, काव्यालंकार। सही उत्तर है ऑप्शन बी काव्यालंकार, काव्यालंकार सूत्र, ध्वन्यालोक, रस गंगाधर। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन दिया हुआ है ए भाषा संस्कृति की संवाहक होती है। इसका तर्क है, रीजन आर से दर्शाया गया है, भाषा के बिना संस्कृति की कल्पना संभव नहीं है।
अब इसमें से बताना है कौन सा सही है। ऑप्शन ए, ए सही है और आर गलत है, बी, ए गलत और आर सही है, सी, ए और आर दोनों गलत हैं, या फिर ऑप्शन डी, ए और आर दोनों सही, दोनों सही हैं। तो कौन सा उत्तर है जो सही है? ऑप्शन डी, ए और आर दोनों सही हैं, मतलब स्थापना और तर्क दोनों सही है। अगला प्रश्न है, स्थापना दिया हुआ है, असर्शन ए से दर्शाया गया है, अंग्रेजी पढ़ी के यद्यपि सद्गुण होत प्रवीण, पै निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन को हीन। तर्क दिया हुआ है, रीजन जिसे आर से दर्शाया गया है, अंग्रेजी भाषा पढ़कर सभी लोग सम्मानित होते हैं। तो इसमें नीचे ऑप्शंस है कौन सा सही है और कौन सा गलत है। ऑप्शन है ए, ए और आर दोनों सही हैं, बी, ए और आर दोनों गलत हैं, सी, ए गलत और आर सही है, या फिर ऑप्शन डी, ए सही और आर गलत है। तो सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है ऑप्शन डी, ए सही और आर गलत है, स्थापना सही और तर्क गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए से दर्शाया गया है, संत न छाड़े संतई कोटि मिले असंत, चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग। तर्क दिया हुआ है, रीजन जिसे आर से दर्शाया गया है, दुष्टों की संगति में संतों का स्वभाव बदल जाता है। अब कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन ए, ए सही है और आर गलत है, ऑप्शन बी, ए गलत और आर सही है, ऑप्शन सी, ए और आर दोनों गलत हैं, या फिर ऑप्शन डी, ए और आर दोनों सही हैं। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, ए सही है और आर गलत है। यहाँ स्थापना सही है पर तर्क गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना दिया हुआ है, असर्शन जिसे ए से दर्शाया गया है, साहित्य साधना लिखित विश्व के एकत्व अनुभव करने की साधना है।
तर्क दिया हुआ है, रीजन are से दर्शाया गया है। साहित्य विश्व बंधुत्व की भावना को पुष्ट करता है। नीचे ऑप्शन है, कौन सा सही है? ऑप्शन है ए, ए और आर दोनों गलत हैं। ऑप्शन बी, ए सही और आर गलत है। ऑप्शन सी, ए और आर दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी, ए गलत है और आर सही है। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, ए और आर दोनों सही हैं, असर्शन और रीजन दोनों सही हैं। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए tayarikarlo चैनल को। अगली वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और महत्वपूर्ण सवाल लेकर आएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।